हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Guruji 247 online classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो हम लोग एनसीईआरटी गणित कक्षा 10 का अध्याय नंबर 2 बहुपद स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है, जिसमें कि आपको यह बताया जाएगा कि शून्यक कैसे ज्ञात किया जाता है, शून्यक का ग्राफीय निरूपण क्या होता है, ग्राफीय विधि द्वारा शून्यक को कैसे ज्ञात करते हैं और एक घातीय बहुपद में शून्यकों की संख्या अधिकतम कितनी होती है, द्विघातीय बहुपद में शून्यकों की संख्या अधिकतम कितनी होती है और त्रिघातीय बहुपद में शून्यकों की संख्या अधिकतम कितनी होती है। ठीक है दोस्तों, लेकिन इससे पहले आप लोगों को एक बात और कहना चाहूँगा कि यह आपका पार्ट-2 वीडियो है, ठीक है, यह आपका बहुपद का पार्ट-2 वीडियो है। अगर यदि आप पार्ट 1 वीडियो को नहीं देखे हैं तो इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के बहुपद का पार्ट 1 वीडियो को देख लें, जिसमें कि आप लोगों को बेसिक कंसेप्ट बताया गया, स्टेप बाय स्टेप सारा चीज़ क्लियर किया गया है। जैसे कि बहुपद क्या होता है, बहुपद कितने प्रकार के होते हैं, बहुपद का मानक रूप क्या होता है, बहुपद का स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है, इन सभी बातों को step by step line by line बताया गया। ठीक है दोस्तों, तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन हाँ दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर यदि आप इस चैनल पर नए आए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे लिखा होगा लाल कलर का बटन में सब्सक्राइब, उसे दबा करके काला कर दें और साइड में एक घंटी का निशान आएगा उसे भी दबा दें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिल सके। ठीक है दोस्तों, और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों तक, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करें और कमेंट बॉक्स में आप अपना राय ज़रूर कमेंट करें। ठीक है दोस्तों, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए अब हम लोग का पहला टॉपिक है कि शून्य क्या है, है ना, शून्य का डिफिनेशन क्या होगा, है ना। तो यह जो है इसका कंसेप्ट आपको पार्ट 1 वीडियो में भी देख दिया गया है, वहाँ से भी जाके आप विशेष जानकारी क्लियर कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इसमें से थोड़ा सा हम लोग झलक ले लेंगे कि किस तरह का शून्य का डिफिनेशन होता है ना। चलिए यहाँ पर है कि x के जिस मान के लिए पूरे बहुपद px का मान, पूरे बहुपद है ना, पूरे बहुपद px का मान शून्य हो जाए उसे बहुपद का क्या कहलाएंगे, शून्य कहेंगे। ठीक है, उसे बहुपद का शून्य कहेंगे। जैसे इसको एक एग्जाम्पल में लेके समझते हैं, जैसे आपको दिया हुआ रहेगा px का वैल्यू दिया रहेगा कितना, कुछ ले लेते हैं, px का वैल्यू दिया है एक्स स्क्वायर माइनस नाइन, ठीक है, और दूसरा एग्जाम्पल ये है कि x minus two, ये दोनों एग्जाम्पल में बताना है। ये आपका द्विघात बहुपद है और ये एक घातीय बहुपद है। ठीक है, इन दोनों बहुपद में शून्य क्या होगा ये आपको क्लियर करना है। ठीक है, ये आपको सॉल्व करके दिखाना है कि शून्य क्या होगा। तो इसको देख लेते हैं। जब आपको कहेगा कि शून्य क्या होगा किसी भी बहुपद का, है ना, तो उसको क्या करेंगे, शून्य के बराबर करेंगे, अथवा क्या अर्थात क्या होगा, p x is equal to zero होगा, p x is equal to zero. P x का मान कितना है, एक्स स्क्वायर माइनस नाइन, तो पी एक्स का मान रख दिए, इसको भी बराबर क्या करेंगे, जीरो के बराबर कर देंगे, है ना। चूंकि हम लोग को शून्यक निकालना है इसलिए इसको क्या करेंगे, जीरो के बराबर कर लेंगे। अब क्या करेंगे, इस नाइन को बराबर के उस पार भेजेंगे, ठीक है ना। चूंकि इधर माइनस में है, उधर जाएगा तो जीरो में नाइन प्लस हो जाएगा, जब जीरो में नाइन प्लस होगा तो क्या हो जाएगा, नाइन हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करते हैं, इस स्क्वायर को उस तरफ भेज देते हैं, बराबर के उस तरफ भेजेंगे तो ये जाके रूट हो जाएगा उधर, है ना, रूट में आ जाएगा nine, under root nine, x बराबर हो गया अंडर रूट नाइन। चलिए अब फिर से हम लोग को पता है कि अंडर रूट नाइन का जो वर्गमूल होता है वो कितना होता है, थ्री होता है, है ना, थ्री होता है। ये हो जाएगा प्लस माइनस थ्री, चूँकि यह रूट में है इसलिए जब बाहर आता है तो वो प्लस माइनस में हो जाता है। तो हम लोग का शून्य क्या हो गया, शून्य हो गया थ्री और माइनस थ्री। अर्थात कहने का मतलब क्या हुआ, इस तीन और माइनस तीन को इस बहुपद में रख दिया जाए, इस पूरे बहुपद का मान क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, अर्थात जीरो के बराबर हो जाएगा, है ना। तो इससे यह साबित होता है कि द्विघात बहुपद में, द्विघात बहुपद में शून्यकों की अधिकतम संख्या कितना हो सकती है, दो हो सकती है। क्लियर है यहाँ तक? यह क्वेश्चन आपको ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है कि द्विघात बहुपद में शून्यकों की संख्या कितनी हो जाएगी, है ना। तो वहाँ ऑप्शन में जहाँ पर जिस नंबर में दो दिया रहेगा वही आंसर आपका सही हो जाएगा, है ना। देखिए ना, यहाँ पर प्लस में तीन आया और माइनस में तीन आया, दो ठो शून्य का आया, है ना, दो ठो शून्य का आ गया, इसलिए कुल अधिकतम इसका जो शून्यकों की संख्या होती है वो कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब इसमें देखिए, यह है एक घातीय बहुपद, है ना, इसमें घात के रूप में क्या है, एक है। तो x minus two, इसमें भी शून्यकों की संख्या आपको बताना है। तो शून्यकों की संख्या निकालने के लिए क्या बताया गया कि शून्यकों की संख्या निकालने के लिए आपको बताया कि जो बहुपद दिया हुआ रहेगा, है ना, उसको क्या करेंगे, जीरो के बराबर कर लेंगे, जीरो के बराबर कर लेंगे। तो इस जब जीरो के बराबर कर लिए तो क्या हो जाएगा, x बराबर zero plus two, zero plus two हो जाएगा। कहने का मतलब जीरो में दो जब जुटेगा तो वो क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा, है ना। तो अब आ गया इसका शून्यकों की संख्या एक ठो हो गया, है ना। चूंकि सिर्फ दो आया है तो इसमें शून्यकों की संख्या कितनी हो जाएगी, एक हो जाएगी। यह है एक घातीय बहुपद। आपको नोट डाउन कर लेना है कॉपी में कि एक घातीय बहुपद में शून्यकों की अधिकतम संख्या एक होती है, है ना। शून्यकों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है, एक होगी। और उसके बाद द्विघातीय बहुपद में शून्यकों की अधिकतम संख्या कितनी हो जाएगी, अधिकतम संख्या दो हो जाएगी, ठीक है। मिनिमम इसमें भी एक हो सकता है, ठीक है ना। ये इसका जो है अधिकतम संख्या कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। क्लियर है यहाँ तक। और दूसरी बात यह कि त्रिघातीय बहुपद में शून्यकों की संख्या कितनी हो जाएगी, त्रिघातीय बहुपद में शून्यकों की संख्या तीन हो जाएगी। त्रिघातीय बहुपद, त्रिघातीय बहुपद इसमें जो है शून्यकों की संख्या तीन हो जाएगी, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक? चलिए अब यहाँ तक तो हम लोग का क्लियर है कि बहुपद का शून्यक कैसे निकाला जाता है सॉल्व करके, ठीक है। अब आपको दिया रहेगा ग्राफ, ग्राफ में आपको समझाना है कि बहुपद ग्राफ, ग्राफ को देख करके आपको बताना है कि इसमें शून्यकों की संख्या कितनी हो जाएगी, ठीक है। तो चलिए हम लोग को चैप्टर की तरफ चलते हैं। चैप्टर में जाने से पहले कुछ एग्जाम्पल दिया हुआ है, इस एग्जाम्पल को देख लेंगे, इस स्थिति को देख लेंगे, इन सारे स्थिति को देख लेंगे, इसको क्लियर कर लेंगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। आप वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बताया जा रहा है, वीडियो को एक भी सेकेंड के लिए स्किप नहीं कीजिएगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। देखिए उदाहरण नंबर एक है, यह NCERT गणित कक्षा दस का दो पॉइंट एक का उदाहरण नंबर एक, जिसमें कि ग्राफीय विधि में आपको बताना है कि शून्यकों की संख्या कितनी होगी, ठीक है, शून्यकों की संख्या कितनी होगी। चलिए सबसे पहले इसका हेडिंग पढ़ लेते हैं, क्या है कि नीचे दी गई आकृति दो पॉइंट नौ में ग्राफों को देखिए, ठीक है, ग्राफ को देखना है। प्रत्येक आकृति y बराबर पी एक्स, जहां पी एक्स एक बहुपद है, पी एक्स क्या है, एक बहुपद है का ग्राफ है, ठीक है। उसके बाद ग्राफों से प्रत्येक के लिए पी एक्स के शून्यकों की संख्या ज्ञात कीजिए, ठीक है। कहने का मतलब यह है कि y बराबर है पी एक्स, ठीक है, और इसमें से कुछ ग्राफ दिया हुआ है, इस ग्राफ को देख करके आपको बताना है कि इसमें शून्यकों की संख्या क्या है। यहाँ पर y बराबर पी एक्स है तो हम लोग को x, x, x अक्ष के तरफ देखना है, x अक्ष के तरफ देखना है, ठीक है। X अक्ष को जितनी बार ये रेखा या तो स्पर्श कर देगा या फिर प्रतिच्छेद कर देगा, उतना ही शून्यकों की संख्या होगी, ठीक है। क्लियर है, समझ गए क्या होगा इसका डेफिनेशन क्या होगा ग्राफीय विधि के द्वारा शून्यकों की संख्या निकालने के लिए। जितनी बार ये रेखा जो जा रहा है, ध्यान से देखिएगा, इस रेखा जितनी यह यह रेखा जितनी बार एक्स अक्ष को पर, या तो प्रतिच्छेद कर दे या फिर स्पर्श करे, ठीक है, वह उसका शून्यकों की संख्या हो जाएगा। जैसे पहला नंबर ग्राफ में देखिए, पहला नंबर ग्राफ में यह हो गया इधर एक्स अक्ष, ये पूरा पूरा लाइन एक्स अक्ष और ये वाई अक्ष, इधर एक्स डैश और इधर एक्स और ऊपर में वाई और नीचे वाई डैश। इधर ऋणात्मक संख्या चलती है, है ना, जैसे माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन इस तरह से, और इधर प्लस एक, प्लस दो, प्लस तीन, प्लस चार इस तरह से चलते हैं, ठीक है। उसके बाद उसी तरह से इसमें वाई अक्ष में भी होगा, नीचे की तरफ होता है वाई अक्ष में जो माइनस में ऋणात्मक संख्या होती है और ऊपर में धनात्मक। खैर ये सभी बातों को हम लोग को नहीं लेना है, अभी हम लोग को सिर्फ बताना है कि शून्यकों की संख्या कितनी है, है ना। तो इस ग्राफ को देखिए ध्यान से, आपको क्या बताया गया, जितनी बार जो ये ग्राफ वाली लाइन है, जितनी बार ये लाइन एक्स अक्ष को या तो प्रतिच्छेद करे या फिर स्पर्श करे, चूँकि y बराबर पी एक्स है इसलिए हम लोग को सिर्फ x अक्ष को देखना है, y अक्ष को नहीं देखना है, y अक्ष से किसी प्रकार का लेना देना नहीं है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, x अक्ष को देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए यह जो लाइन गया है x अक्ष को कितनी बार काट के गया है, यहाँ पर सिर्फ एक बार काटा गया है, है ना। यहाँ पर देखिए कि सिर्फ एक बार काटा गया है, तो इसमें शून्यकों की संख्या कितनी हो जाएगी, शून्यकों की संख्या हो जाएगी एक, है ना। पहला नंबर में हो जाएगी शून्यकों की संख्या एक, शून्यक बराबर एक, आंसर हो गया। इस तरह से जब आप कंसेप्ट को क्लियर कर लेते हैं तो यह ग्राफीय विधि में आपको शून्यकों की संख्या निकालने में किसी तरह का परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता है, ठीक है। तो इसलिए आपको एक सलाह दी जाती है, आप वीडियो के अंत तक बने रहिए और बहुत सारा परिस्थिति है, इसमें बहुत सारा स्थितियाँ बनती है, उन सभी स्थितियों को भी देखेंगे। चलिए इसका आंसर कितना हो गया, इसका आंसर हो गया एक, ठीक है। चलिए अब दूसरा एग्जाम्पल में आते हैं। इस एग्जाम्पल में देखिए, इसमें भी शून्यकों की संख्या निकालना है और वही चीज़ सेम चीज़ कह रहा है कि y बराबर पी एक्स, तो इसमें भी क्या करेंगे, x अक्ष को देखेंगे, x अक्ष को कितनी बार प्रतिच्छेद कर रहा है, यहाँ पर एक बार प्रतिच्छेद कर रहा है, है ना, यहाँ पर एक बार प्रतिच्छेद कर रहा है और फिर यहाँ भी एक बार प्रतिच्छेद किया जा रहा है, तो कितना हो जाएगा शून्यकों की संख्या, इसमें जो है शून्यकों की संख्या कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी, इसमें शून्यकों की संख्या दो हो जाएगी, ठीक है, क्लियर है। चलिए अब नेक्स्ट एग्जाम्पल, एग्जाम्पल नंबर तीन में चलते हैं। एग्जाम्पल नंबर तीन में देखिए, इसमें भी आपको शून्यकों की संख्या ज्ञात करना है, तो इसमें एक, दो और तीन, तीन जगह जो है एक्स अक्ष को प्रतिच्छेद किया जा रहा है, तीन जगह प्रतिच्छेद किया जा रहा है, तो इसलिए क्या हो जाएगा, शून्यकों की संख्या कितनी हो जाएगी, शून्यकों की संख्या हो जाएगी इसमें तीन, ठीक है, क्लियर है। चलिए अब एग्जाम्पल नंबर फोर में देखिए, एग्जाम्पल नंबर इस तरह का ग्राफ बन रहा है, ठीक है, और आपको एक्स अक्ष को देखना है कि एक्स अक्ष को प्रतिच्छेद कितना बार किया गया है। यहाँ पर एक बार किया गया और एक बार वाई किया गया, लेकिन वाई को हम लोग को नहीं लेना है, तो इसमें शून्यकों की संख्या कितनी हो जाएगी, इसमें शून्यकों की संख्या हो जाएगी एक, ठीक है, इसमें शून्यकों की संख्या कितनी हो जाएगी, एक हो जाएगी, ठीक है। ये चार नंबर का आंसर हो गया, उदाहरण नंबर चार का आंसर हो गया, ठीक है। चलिए इसके बाद है पांचवा में देख लीजिए, पांचवा एक पाराबोला टाइप का परवलय आकार के बन रहा है और जो है यह एक्स अक्ष को एक बार स्पर्श कर रहा है। देखिए किसी एक बिंदु पर यहाँ पर स्पर्श किया जा रहा है, है ना, इस परवलय के द्वारा किसी एक बिंदु पर स्पर्श किया जा रहा है, तो इसमें भी शून्यकों की संख्या कितनी हो जाएगी, इसमें भी शून्यकों की संख्या एक हो जाएगी। क्लियर है। चलिए हम लोग को देखना है अब छः नंबर में, इसमें देखिए शून्यकों की संख्या क्या होगा। शून्यकों की संख्या देखिए, इस ग्राफ को पहले सबसे पहले आप लोग को देखना है। ग्राफ को ध्यान से देखेंगे तो एक बार यहाँ पर एक्स अक्ष में, उसका दूसरी बार यहाँ और तीसरी बार यहाँ और चौथी बार यहाँ प्रतिच्छेद किया जा रहा है, तो इसलिए इसमें शून्यकों की संख्या कितनी हो जाएगी, शून्यकों की संख्या इसमें हो जाएगी चार, ठीक है। चलिए अब हम लोग चलते हैं चैप्टर की ओर, प्रश्नावली 2.1 है ना। अब हम लोग चलते हैं चैप्टर की ओर, प्रश्नावली 2.1, इसको सॉल्व करना है आपको। 2.1 में भी इसी तरह का प्रश्न दिया गया है। अगर यदि आप इस ग्राफ को समझ गए हैं, ठीक है, इस ग्राफ को अच्छी तरीके से समझ गए हैं, तो आशा करता हूँ कि आपको किसी भी तरह का परेशानी इसमें बनाने में नहीं होगी, ठीक है। लेकिन फिर भी मैं इसको बना करके दे देता हूँ, आप लोग आप लोग खुद से एक बार रिवीजन कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए सबसे पहले इसका हेडिंग पढ़ लेते हैं। किसी बहुपद पी एक्स के लिए y बराबर पी एक्स का ग्राफ नीचे आकृति 2.10 में दिया गया, ठीक है। ये आकृति सारा जो है यहाँ पर 2.10 है, इसमें जितना भी आकृति है इसमें दिया गया है, ठीक है। उसके बाद प्रत्येक स्थिति में पी एक्स के शून्यकों की संख्या ज्ञात कीजिए। प्रत्येक स्थिति में पी एक्स के शून्यकों की संख्या हम लोग को ज्ञात करना, क्लियर है। चलिए इसमें भी क्या करना है, चूंकि पी एक्स के शून्यकों की संख्या ज्ञात करना, चूंकि यहाँ पर पी वाई नहीं है, पी वाई रहता तो वाई अक्ष को देखते, यहाँ पर पी एक्स है इसलिए एक्स अक्ष को देखेंगे। तो यहाँ पर देखेंगे कि ये जो ग्राफीय रेखा है वह कितनी बार एक्स अक्ष को प्रतिच्छेद किया है या फिर स्पर्श किया है। यहाँ पर क्लियर होता है ग्राफ को देखने से कि यह जो रेखा है सिर्फ वाई अक्ष को प्रतिच्छेद किया ऐसे है ना, सिर्फ वाई अक्ष को प्रतिच्छेद किया है, तो इसलिए इसमें शून्यकों की संख्या कितनी हो जाएगी, शून्यकों की संख्या हो जाएगी जीरो, मतलब एक भी शून्यकों की संख्या नहीं होगी। यह आपका एक्सरसाइज 2.1 का एक नंबर के एक नंबर का आंसर है, ठीक है। इसका आंसर कितना हो जाएगा, जीरो। उसके बाद चलिए अब नीचे देखिए, यहाँ पर देखिए कि दूसरा नंबर में यहाँ पर भी क्या करना है, पी एक्स के शून्यकों की संख्या ज्ञात करना। तो यह ग्राफीय रेखा जो है एक्स के तरफ देखेंगे, एक्स अक्ष को कितनी बार प्रतिच्छेद किया जा रहा है, तो यहाँ पर सिर्फ एक बिंदु पर प्रतिच्छेद किया जा रहा है, है ना। यहाँ वाई पर भी एक बिंदु, लेकिन हम लोग को वाई अक्ष को नहीं लेना है। आपको मैं शुरू से ही बता रहा हूँ वाई अक्ष को नहीं लेना, इस बात को ध्यान में रखना है, ठीक है। सिर्फ एक्स अक्ष को लेना है। तो एक्स अक्ष को कितनी बार प्रतिच्छेद किया जा रहा है, एक बार, तो इसका आंसर हो जाएगा एक, ठीक है। इसका आंसर कितना हो जाएगा, इसका आंसर आपका हो जाएगा एक। क्लियर है। चलिए उसके बाद तीसरा नंबर प्रश्न में देखिए, तीसरा नंबर इसमें भी शून्यकों की संख्या ज्ञात करना है। ग्राफ को देख लेना अच्छी तरीके से, यहाँ पर एक बार एक्स अक्ष को, यहाँ पर एक बार एक्स अक्ष को, फिर एक बार ऐसे जा करके फिर नीचे आता है, फिर नीचे से ऊपर चले जाता है। तो क्या होगा, यहाँ पर एक बार प्रतिच्छेद किया, फिर यहाँ भी एक बार और यहाँ भी एक बार, इसका आंसर कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। तो तीसरा नंबर का आंसर जो है वो तीन हो जाएगा। शून्यकों की संख्या कितनी हो जाएगी, तीन हो जाएगी, ठीक है। आगे चौथा नंबर प्रश्न है, देखिए चौथा नंबर प्रश्न में इस ग्राफ को देखिएगा। ग्राफ को देखने से पता चलता है कि इसमें सिर्फ जो है यह ग्राफीय रेखा सिर्फ एक्स अक्ष को ही प्रतिच्छेद कर रहा है, है ना, एक्स अक्ष को ही प्रतिच्छेद कर रहा है। इस तरह से आया, फिर नीचे से ऊपर चले गया, यहाँ पर एक बिंदु पर प्रतिच्छेद किया और यहाँ पर एक बिंदु पर प्रतिच्छेद किया। तो इसका जो है शून्यकों की संख्या कितनी हो जाएगी, इसका शून्यकों की संख्या हो जाएगी दो, है ना। शून्यकों की संख्या कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी, ठीक है। क्लियर यहाँ तक। चलिए पांचवा नंबर प्रश्न देख लेते हैं। पांचवा नंबर प्रश्न में इसमें भी शून्यकों की संख्या ज्ञात करना है। तो इस रेखा को देखेंगे ध्यान से, ठीक है। ध्यान से देखने के बाद हम लोग को पता चलता है कि एक बार यहाँ पर, एक बार यहाँ और एक बार यहाँ, फिर से एक बार यहाँ पर प्रतिच्छेद किया है। तो कहने का मतलब एक दो तीन चार, चार बार एक्स अक्ष को प्रतिच्छेद किया है, तो इसके लिए इसका आंसर हो जाएगा चार। ठीक है, इसका आंसर कितना हो जाएगा? चार हो जाएगा। चलिए अब छठा प्रश्न देखिए। छठा प्रश्न में भी आपको शून्यकों की संख्या ज्ञात करना है। इस ग्राफ को देखने के बाद इसमें प्रतिच्छेद भी किया जा रहा है और स्पर्श भी किया जा रहा है। देखिए इस लाइन को थोड़ा गौर से देखना है। यहाँ नीचे से जब गया तो एक्स अक्ष को यहाँ पर प्रतिच्छेद किया, फिर ऊपर जाके डाउन मतलब नीचे आया, नीचे आकर के सिर्फ एक्स अक्ष को क्या किया, थोड़ा सा स्पर्श करके फिर से चले गया है। उसके बाद वाई अक्ष पर प्रतिच्छेद किया है, फिर नीचे आकर के एक्स अक्ष को स्पर्श किया है। कहने का मतलब क्या हुआ, एक्स अक्ष को एक बार प्रतिच्छेद किया और एक बार यहाँ पर स्पर्श किया, फिर से एक बार यहाँ पर स्पर्श किया। तो यहाँ पर इसका शून्यकों की संख्या क्या हो जाएगी, यहाँ पर शून्यकों की संख्या तीन हो जाएगी, क्योंकि आपको बताया गया था कि ग्राफीय विधि में शून्यकों की संख्या निकालने के लिए जो है उसका डिफिनेशन क्या होता है कि अगर यदि ग्राफ जो है एक्स अक्ष को जितनी बार प्रतिच्छेद करेगा या फिर स्पर्श करेगा उतना ही शून्यकों की संख्या हो जाएगी। ठीक है, यहाँ पर एक बार प्रतिच्छेद किया गया, एक बार स्पर्श, फिर यहाँ पर एक बार स्पर्श, तो टोटल कितना हो गया, टोटल हो जाएगा इसका तीन, कुल आंसर इसका हो गया तीन। ठीक है, इस तरह से आपका जो है प्रश्नावली 2.1 समाप्त होता है। तो इसी तरह का मज़ेदार वीडियो देखने के लिए जादुई तरीके से आपको सोल्यूशन अगर यदि चाहिए तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को दबा दें, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। ठीक है दोस्तों, चलिए आज भर इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।